नमस्कार दोस्तों, stockbeat चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। चलिए आज के इस स्पेशल वीडियो में हम लोग iron fly की एक और एडजस्टमेंट के बारे में बात करेंगे। और पिछले जो वीडियो में हमने दो नए एडजस्टमेंट बताए थे वो बैंक निफ्टी में बताए थे। तो हमारे एक व्यूअर्स ने हमें रिक्वेस्ट भेजी थी कि ये देखिए आपने जो एडजस्टमेंट किया था वो बहुत अच्छा था और आ, हमें अगर निफ्टी में बता सकते तो हमें काफ़ी हेल्प होगी। तो आज का इस वीडियो में हम लोग ये पूरा एडजस्टमेंट निफ्टी में करने वाले हैं, ठीक है। तो निफ्टी में एडजस्टमेंट भी करेंगे और प्रॉफिट लॉक कैसे करना है वो भी देखने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आ जाते हैं हम स्टॉक मॉक पर, जहां पर हम लोग सिमुलेट और बैक टेस्ट कर सकते हैं। तो देखिए हम फ्राइडे को आ जाते हैं, ट्वेंटी थर्ड अगस्त को नई एक्सपायरी स्टार्ट हो रही है और ये हम लोग बना रहे हैं निफ्टी में बना रहे हैं, ताकि हमारी जो रिक्वेस्ट आई है उनको हम सॉल्व कर सकें, उनको सब बता सकें। देखिए ये हमने इंस्ट्रूमेंट सिलेक्ट किया है, निफ्टी में ये स्ट्रेटेजी बनाने वाले हैं। और हम कब बना रहे हैं ये स्ट्रेटेजी, ट्वेंटी सेकेंड को थर्सडे को निफ्टी की एक्सपायरी थी, तो फ्राइडे ट्वेंटी थर्ड को नई एक्सपायरी स्टार्ट हो रही है, वहां पर आ जाते हैं और दस बजे का टाइम सिलेक्ट करते हैं, ठीक है। और हमारी आयरन बटरफ्लाई बनाते हैं। तो देखिए आयरन बटरफ्लाई कैसे बनाते हैं, ए टी एम का कॉल और पुट आपको दोनों सेल कर देना है। ये रहा कॉल और ये रहा पुट। चलिए इन दोनों को सेल कर देते हैं। एक सेल किया कॉल, एक सेल किया पुट। अब ये हो गया आपका स्ट्रेडल। तो आपको स्ट्रेडल को बाय करना है, उसके हेजिस बाय करने हैं, तो आपकी iron fly रेडी हो जाती है। अब उसके हेजिस कहाँ पर बाय करेंगे, तो जहाँ पर ये स्ट्रेडल का जो प्रीमियम है वहाँ पर बाय करेंगे। तो टू सिक्सटी थ्री है, यानी कि टू फिफ्टी से ज़्यादा होगा, फिफ्टी से ज़्यादा होगा तो हम हंड्रेड पर बाय करेंगे, यानी थ्री हंड्रेड हमारा ये हमारा हेजिस बाय करना है। तो twenty four thousand five hundred down side पर है और twenty five thousand one hundred ये अप साइड पर, three hundred points away from A T M, three hundred points down from A T M. तो ये हमारी iron fly बिल्कुल बनकर रेडी हो चुकी है। अब देखिए इसके लिए आपको कैस कितना पैसा चाहिए, मैक्सिमम थर्टी थ्री थाउजेंड आपके अकाउंट में होना चाहिए। आपका मैक्सिमम प्रॉफिट इसमें four thousand nine hundred, maximum loss है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। और बहुत ही अच्छी स्ट्रेटेजी होती है iron fly, always better risk reward के साथ आती है स्ट्रेटेजी और पूरा उसमें रिस्क मैनेजमेंट हो जाता है। कुछ भी एडजस्टमेंट ना करो तो भी दस में से छः सात आठ बार आप एडजस्टमेंट के बिना प्रॉफिट बना सकते हो। तो चलिए इसका हम लोग सिमुलेशन करते हैं। देखिए थर्टी थर्टी मिनट हम लोग आगे बढ़ाते हैं।
ठीक है। ये देखिए फिफ्टी सेवन रुपीज़ प्रॉफिट। और हम लोग लॉट साइज बढ़ाते हैं, मैं तीन लॉट में काम करता हूँ जनरली, तीन लॉट में यहाँ पर कर देता हूँ। थर्टी मिनट्स फिर आगे बढ़ाते हैं। देखिए one fifty two rupees profit हो गया है, वन फिफ्टी रुपीज़। और ये बारह बजे है अभी, साढ़े बारह, दो सौ रुपया profit, point two percent, point four percent now, point three percent, तीन बज गए हैं। नेक्स्ट डे आ जाते हैं वन सेवेंटी टू सेंटर में है। अब देखिए यहाँ से जैसे ही मार्केट देखिए हमारी ये ब्रेक इवन के लगभग बिल्कुल पास आ चुका है, पॉइंट वन परसेंट पास आ चुका है। तो यहाँ पर मैं दो तरीके से एडजस्टमेंट करता हूँ। मैं पाँच मिनट पहले साढ़े नौ बजे आ जाता हूँ, क्योंकि साढ़े नौ बजे आपको एक मार्केट का अंदाज आता है और सिर्फ आप यहाँ नहीं देखते, आप आप उसका चार्ट भी देखते हैं। देखिए ये निफ्टी का चार्ट है और ये मेरा सेटअप है। तो यहाँ देखिए ये गैप अप ओपन हुआ था और उस दिन मार्केट ने यहाँ से इंडिकेशन दे दिया था कि ये अप ट्रेंड में है और ये ऊपर जाने वाला है, ठीक है। तो फिर अब मेरे पास दो तरीके हैं एडजस्टमेंट करने के। पहला तरीका है कि एक टेम्पररी एडजस्टमेंट करूँ, यानी अगर मुझे लगता है कि मार्केट थोड़ा बहुत ऊपर जाएगा लेकिन वहाँ सस्टेन नहीं होगा, यहाँ सपोज रेजिस्टेंस है और यहाँ से फिर वापस आ जाएगा, तो मेरे पास एक एडजस्टमेंट है वो टेम्पररी है। और दूसरा एडजस्टमेंट है परमानेंट एडजस्टमेंट, यानी कि अगर मुझे लगता है कि नहीं मार्केट अब ऊपर ही जाएगा और ऊपर ही रहेगा, अब रिटर्न नहीं आएगा, वापस नहीं आएगा, इस प्रॉफिटेबल जो हमारी रेंज है उसमें नहीं आएगा, तो अब मुझे वो परमानेंट वाला एडजस्टमेंट करना पड़ेगा, ठीक है। तो अब परमानेंट एडजस्टमेंट करना एक दूसरा तरीका होता है और टेम्पररी एडजस्टमेंट करने का तरीका दूसरा होता है। तो सबसे पहले टेम्पररी एडजस्टमेंट सीखते हैं, फिर हम परमानेंट एडजस्टमेंट सीखेंगे, ठीक है। तो हम लोग टाइम नोट कर लेते हैं, नौ बजकर छत्तीस मिनट पर हम लोग ये एडजस्टमेंट कर कर रहे हैं। तो फिर से हम वहीं से परमानेंट एडजस्टमेंट भी स्टार्ट करेंगे छब्बीस अगस्त को, ठीक है। तो अब लोग हम आ, हम यहाँ पर क्या करते हैं, टेम्पररी एडजस्टमेंट हमारा कॉल साइड पर मार्केट जा रहा है, तो सिंपली एक कॉल बाय करते हैं। नेक्स्ट जो हमने बाय किया है उसके ऊपर का देखिए, जैसे ही हमने कॉल बाय किया हमारी ब्लू लाइन देखिए, अब मार्केट ऊपर जाएगा तब भी देखिए बहुत थोड़ा लॉस है, लेकिन लॉस है, और अगर ज़्यादा ऊपर गया तो हमें प्रॉफिट होगा, और आगे जितना बढ़ता जाएगा उतना हमारा अनलिमिटेड प्रॉफिट है। लेकिन यहाँ कहीं रहेगा और जैसे जैसे टाइम बीतता जाएगा तो ये ब्लू लाइन नीचे चली आएगी, ठीक है। तो अगर हमारा व्यू टेम्पररी है तो ये एडजस्टमेंट कर सकते हैं। यहाँ पर आप लॉट साइज बढ़ा दो तो ये लॉस भी शायद निकल जाएगा थोड़ा। देखिए यहाँ से ये देखिए थोड़ा ऊपर गया, अब हम हम लोग प्रॉफिट में आ गए। तो इंट्राडे में भी हम प्रॉफिट में आएंगे और बढ़ाते हैं देखिए, तो यहाँ से ही हम लोग प्रॉफिट में आ गए देखिए।
तो ये हमारा टेम्पररी एडजस्टमेंट है। इसका मतलब है कि अगर मार्केट एक दो घंटे में ही यहाँ घूमकर बाहर निकलकर फिर रिटर्न आ जाने वाला है, ऐसा हमारा व्यू है, और आ, हमें एक रेजिस्टेंस मिल रहा है मान लीजिए, तब हमें ये एडजस्टमेंट करना है। लेकिन अगर हमारा व्यू है कि नहीं मार्केट वापस आ जाएगा, ऊपर ही चला जाएगा, तब हम दूसरा एडजस्टमेंट करेंगे। अब इसके साथ आपको ओपन इंटरेस्ट का शीट भी देखना है। जैसे मेरी में एक शीट बनाई हुई है ओपन इंटरेस्ट के, पूरा यहाँ एनालिसिस आ जाता है। तो ये शीट में देखिए आपको कहाँ पर रेजिस्टेंस है वो, और वो भी लाइव मार्केट में, और वो भी ओपन इंटरेस्ट के डेटा के हिसाब से, यानी यहाँ पर जि, जिन्होंने लाइव कॉल राइटिंग कर रखी है, तो कॉल राइटिंग का डेटा बताता है कि यहाँ से मार्केट ऊपर नहीं जाने वाला है, तो यह मार्केट में लाइव चलता रहेगा। तो उस टाइम हमें जब ये मार्केट हमारा यहाँ पर आएगा तब हम ये राइटिंग वाली पोजीशन भी देखेंगे कि क्या अभी चौबीस हज़ार नौ सौ पचास चल रहा है तो पच्चीस हज़ार रेजिस्टेंस होगा या नहीं होगा, ये सब हम लोग यहाँ डेटा पर से भी देखेंगे और उसके अकॉर्डिंग एडजस्टमेंट करेंगे। तो ऐसे जल्दबाजी में कोई भी एडजस्टमेंट नहीं करना है। लेकिन चार्ट सेटअप मुझे यहाँ पर से क्लियर कट दिख रहा है और पहली फिफ्टी मिनट का हाई इसने क्रॉस कर दिया है, तो डेफिनेटली मुझे लगता है कि ये ऊपर जाने वाला है। तो इसीलिए मैं इसको परमानेंट एडजस्ट करूंगा, क्योंकि मार्केट ने अप ट्रेंड पकड़ लिया है। देखिए अप ट्रेंड में आ चुका है, तो मैं इसको परमानेंट एडजस्ट करूंगा, क्योंकि अब यहाँ टेम्पररी एडजस्टमेंट वर्क नहीं करेगा। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ, इसको निकाल देता हूँ। ठीक है, अब मुझे परमानेंट एडजस्टमेंट करना है। तो देखिए मेरा कहाँ पर है, ये कॉल साइड पर है। ठीक है, हम लोग ये हमारी कॉल साइड है और ये है हमारी पुट साइड, करेक्ट। अब देखिए हमें लॉस कहाँ पर होगा कि मार्केट अगर ऊपर जा रहा है तो हमने जो कॉल सेल किया है उसमें हमें नुकसान होगा, क्योंकि कॉल बाय करते हैं ऊपर जाता है तो कॉल बाय में प्रॉफिट होता है, सेल करने में नुकसान होता है। तो हम लोग क्या करेंगे, जो कॉल सेल किया है उसमें से एग्जिट हो जाएंगे। ठीक है, तो देखिए ये कॉल सेल में से मैं हो जाता हूँ एग्जिट, करेक्ट। ये कॉल सेल में से मैं एग्जिट हो गया और अब मैं दूसरा कॉल सेल करने वाला हूँ। कहाँ पर सेल करेंगे, तो जहां पर मैंने बाय किया है उसकी एक स्ट्राइक ऊपर, यानी पच्चीस हज़ार एक सौ पर हमने बाय किया है, तो पच्चीस हज़ार पचास पर मैंने सेम क्वांटिटी जो तीन कॉल सेल किए थे पहले, फिर से यहाँ पर तीन लॉट सेल कर दूंगा। अब देखिए अब मैंने बिल्कुल upper side almost loss free कर दिए, थोड़ा बहुत यहाँ पर लॉस बचा है। कितना लॉस है, देखिए ज़्यादातर टाइम आपको ये लॉस नहीं दिखेगा, लेकिन हमने इतना लॉस ले लिया है इसलिए यह दिख रहा है। तो देखिए अभी आज के दिन इंट्राडे में तो अभी कितना भी मार्केट ऊपर जाएगा आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होगा। देखिए यहाँ तक पूरा प्रॉफिट है आपको, तो बहुत दूर है यहाँ से। तो ये इंट्राडे, लेकिन एक्सपायरी तक अगर आप होल्ड करना चाहते हो तो फिर और एक अगर कभी भी ऐसा यहाँ थोड़ा बहुत भी लॉस दिख रहा है, देखिए एक्सपायरी तक अगर आप होल्ड करते हो तो माइनस टू सिक्सटी टू है, लेकिन हमें माइनस टू सिक्सटी टू भी नहीं चाहिए, बल्कि हमारे हम लोग होल्ड करते हैं तो प्रॉफिट होना चाहिए। तो यहाँ प्रीमियम बचा ही नहीं है क्योंकि हमने ये थोड़ा लॉस ले लिया है, इसलिए यहाँ पर ये थोड़ा लॉस दिख रहा है। तो उसको निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, अब ये पुट साइड पर एक छोटा एडजस्टमेंट करेंगे और हमारा ये लॉस भी निकल जाएगा। चलिए किस तरीके से करना है देखिए, सबसे पहले ये वाले जो पुट वाला लेग है उसमें से भी हम निकल जाएंगे। ये वाले लेग में से पुट जो सेल किया था उसमें से निकल जाएंगे twenty four thousand eight hundred वाला, जो ये लेग था उसमें से निकल जाएंगे, करेक्ट, निकल गए। और हायर प्रीमियम वाला लेग सेल करेंगे ताकि यहाँ जो हमें प्रीमियम में थोड़ा कम मिल रहा था वो ज़्यादा मिल जाए और हमारा ये लॉस निकल जाएगा। देखिए जैसे ही हमने छियालीस से उनसठ पर आ गए, ऑलमोस्ट साठ पर, तो यहाँ हमने प्रीमियम रिसीव कर लिया ज़्यादा, तो ये हमारा लॉस बिल्कुल निकल गया। अब क्या होगा, अब मार्केट कितना भी ऊपर जाए, देखिए अब अपसाइड बिल्कुल लॉस फ्री कर दी हमने, यानी हमारे व्यू के अकॉर्डिंग हमने एडजस्टमेंट किया है। हमारा व्यू क्या था कि मार्केट ऊपर जा रहा है और परमानेंट ऊपर जा रहा है और ऊपर ही क्लोज करेगा, एक्सपायरी यहाँ से अब ऊपर ही होगी, नीचे नहीं आएगा मार्केट, तो इसीलिए एडजस्टमेंट किया था हमने। चलिए अब हम थर्टी थर्टी मिनट्स आगे बढ़ा के देखते हैं। देखिए मार्केट ऊपर ही जा रहा है, हमारा minus one fifty eight loss है अभी, ठीक है, कोई इश्यू नहीं है। देखिए हम लोग प्रॉफिट में आ चुके हैं, ठीक है, वेरी गुड। थर्टी मिनट्स और आगे जाते हैं, देखिए वहीं का वही मार्केट है अभी, अभी अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ है। देखिए नेक्स्ट डे आ गए हम लोग, सिक्स सेवेंटी फाइव हमारा प्रॉफिट है। देखिए वन थाउजेंड प्रॉफिट हो गया, और सत्ताईस तारीख आ चुकी है अभी, वन थाउजेंड वन परसेंट हमारा प्रॉफिट हो चुका है। चलिए दो घंटे आगे बढ़ाते हैं ताकि वीडियो लंबा ना हो। दो घंटे one point two percent, one point seven percent. चलिए अभी वन पॉइंट सेवन परसेंट आ गया है। अभी किसी को डर लगता है कि भाई हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट हो जा हो गया है, अब ये लॉस ना हो जाए, ठीक है, तो इसको हम लोग लॉक भी कर सकते हैं। अब लॉक कैसे करना है, सिंपल चीज़ है। आपको ये जो अनलिमिटेड लॉस है यहाँ पर एक भी बाय है नहीं अभी यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये दूर जो बाय है उसकी जगह एक और जहाँ सेल किया है उसके ऊपर एक बाय कर देंगे, ठीक है। तो ऑलमोस्ट आपका जो लॉस है वो निकल गया। देखिए अब मार्केट कहीं पर भी जाए तो भी लॉस नहीं होगा। और थोड़ा बहुत अभी भी जो लॉस बचा है उसको भी निकालने के लिए और थोड़ा प्रॉफिट की हमें ज़रूरत है, शायद टू परसेंट पर आएगा तब निकलेगा। तो अभी इसको हम लोग निकाल देते हैं पहले, और थोड़ा प्रॉफिट मिलता है कि नहीं देख लेते हैं। One seven nine two, one eight nine zero, two thousand rupees profit हो गया। चलिए अब इसको एडजस्ट करते हैं। देखिए अब देखिए बिल्कुल जीरो लॉस हो गया। अब देखिए मार्केट कहीं पर भी चला जाए, कहीं पर भी चला जाए, देखिए आपका लॉस बिल्कुल नहीं है। आप अब देखिए यहाँ पर भी ये इंट्राडे में है, एक्सपायरी में तो प्रॉफिट ही है। अगर मार्केट रिवर्स होता है तब भी देखिए, अगर यहाँ पर कहीं पर भी एक्सपायर होता है तो हमारा three thousand seven hundred sixty eight है, और अगर मार्केट नीचे चला जाता है तो देखिए हमारा अनलिमिटेड प्रॉफिट है। तो बिल्कुल हमने ये स्ट्रेटेजी को अब जीरो लॉस कर दिया है। देखिए तो इस तरीके से आप स्ट्रेटेजी को जीरो लॉस भी कर सकते हो ताकि आपको मार्केट में कोई भी डर नहीं रहेगा। ठीक है, तो इस तरीके से एडजस्टमेंट करना है कि मार्केट कहीं पर भी चला जाए आपको कोई टेंशन या पैनिक होगा नहीं। अगर मार्केट में और प्रॉफिट बढ़ाना चाहते हो तो आप एक बाय भी कर सकते हो। देखिए आप बाय करोगे तो आपका ये यहाँ पर जो है दोनों साइड ऑलमोस्ट ये अनलिमिटेड प्रॉफिट हो जाएगा। हालांकि एक्सपायरी के दिन थोड़ा बहुत लॉस रहेगा, लेकिन ये प्रॉफिट बढ़ाने की टेक्निक है। तो अभी हम लोग नहीं करेंगे क्योंकि हमारा जीरो लॉस बिल्कुल हो चुका है और हम कुछ भी अब प्रॉफिट में देना नहीं चाहते। ठीक है, तो इस तरीके से देखिए आप एडजस्ट कर सकते हैं। ये उनतीस तारीख आ गई है। देखिए हम लोग ये बचाने बताने के लिए अभी आपको कर रहे हैं। ये बिल्कुल एक्सपायरी हो गई है हमारी यहाँ पर। और देखिए अगर आप लास्ट तक रुकते तो शायद ट्वेंटी टू रुपीज़, क्योंकि मार्केट बहुत आगे बढ़ गया था, लेकिन हमें लास्ट तक रुकने की ज़रूरत नहीं है। हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट हमें यहाँ पर मिल रहा था। देखिए तब हम लोग आराम से लेकर निकल सकते थे। तो इस तरीके से आपको एडजस्टमेंट करना है, जीरो लॉस भी बनाना है। और ऐसी बहुत सारी स्ट्रेटेजी मेरे जो ऑनलाइन क्लास होते हैं उसमें मैं सिखाता हूँ, जिसमें निफ्टी, बैंक निफ्टी की इंट्राडे की स्ट्रेटेजी बताता हूँ, वीकली बताता हूँ, मंथली बताता हूँ, और ऑप्शन को किस तरीके से ट्रेड करना चाहिए, किस तरीके से समझकर आपको पोजीशन बनानी चाहिए, क्योंकि हर एक दिन मार्केट की कंडीशन डिफरेंट होती है। किसी दिन मार्केट बुलिश होता है, किसी दिन मार्केट साइडवेज होता है। तो आपको कौन सी स्ट्रेटेजी कब इम्प्लीमेंट करनी है वो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ होती है ऑप्शन में। तो आपको वो स्ट्रेटेजी सिखाऊंगा, उसका बेसिक समझाऊंगा, उसका पीछे का लॉजिक समझाऊंगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो, पूरा हमारा कोर्स ज्वाइन करना चाहते हैं, और उसके साथ में ये सारी सीट मेरी जो है ऐसी टोटल मेरी छः शीट है जिसमें निफ्टी बैंक निफ्टी की ये ऑप्शन की शीट आती है, ये इंट्राडे की स्टॉक की शीट आती है। ये सारी जो स्क्रीनर है ये मैं आपको फ्री देता हूँ और उसके साथ आप आराम से ट्रेड कर सकते हो। ये स्टॉक की सीट है, ये स्विंग ट्रेडिंग की शीट है, ऐसी बहुत सारे मैंने स्क्रीनर बनाए तो वो भी आपको फ्री में मिल जाएंगे इस कोर्स के साथ। तो अगर आप इंटरेस्टेड हो ज्वाइन करना तो मुझे बता सकते हो। चलिए, आपको ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you for watching.